Haryana की राजनीति में मंगलवार को बड़ा फेरबदल हुआ। manohar lal khattar ने इस्तीफा दिया और उनकी जगह nayab Singh Saini को CM बना दिया गया। लोकसभा चुनाव से पहले इतना बड़ा फेरबदल राजनीतिक जानकारों को भी चौंका रहा है। nayab Singh Saini के बैकग्राउंड और राजनीतिक ग्राफ को देखें तो साफ है कि उनका चेहरा आगामी लोकसभा चुनाव में बीजेपी को बड़ा फायदा दिला सकता है। ओबीसी चेहरा होने के साथ साथ आरएसएस से जुड़ाव उन्हें बीजेपी के लिए परफेक्ट चॉइस बनाता है। nayab saini बड़े ओबीसी नेता हैं। Haryana में जातिगत जनगणना तो नहीं हुई, लेकिन पिछले साल परिवार पहचान पत्र स्कीम के तहत सामान्य एससी, बीसी और बैकवर्ड क्लास के परिवारों के कुछ आंकड़े सामने आए हैं। उन आंकड़ों के आधार पर अनुमान है कि Haryana में पिछड़े वर्ग और एससी मिलाकर इक्यावन फीसदी हैं। Haryana में कुछ समय से ओबीसी समाज के संगठनों के पदाधिकारियों की ये मांग है कि समुदाय के लोगों को Haryana की नब्बे विधानसभा सीटों में से कम से कम 25 सीटें मिले। रोहतक में हुई एक रैली में कहा गया है कि Haryana में ओबीसी समुदाय के काफी वोट बैंक होने के बावजूद समाज के लोगों को उस लिहाज से टिकट नहीं दिए जाते और अब की बार लोकसभा की 10 में से तीन और विधानसभा की 90 में से कम से कम 25 सीट ओबीसी समुदाय के लोगों को दी जाए ताकि उनको उनका हक मिल सके। ऐसे में ओबीसी वर्ग की नाराजगी शांत करने और उनका वोट अपने पक्ष में करने के लिए nayab Singh Saini सुटेबल चेहरा है। nayab Singh Saini के बारे में बात करें तो वो अंबाला लोकसभा के गांव नारायणगढ़ के रहने वाले हैं। 25 जनवरी 1970 में जन्मे नायब सिंह ने स्कूलिंग बेशक Haryana से की हो, लेकिन आगे की पढ़ाई बिहार के मुजफ्फरपुर और यूपी के मेरठ से की। इस तरह बिहार और उत्तर प्रदेश से भी उनका जुड़ाव है। नायब शुरुआती दौर में ही आरएसएस से जुड़ गए थे और तभी से manohar lal khattar से प्रभावित थे। उन्हें शुरू में बीजेपी युवा मोर्चा का कामकाज देखने की जिम्मेदारी मिली। इसके बाद उन्होंने जिला अध्यक्ष के तौर पर काम किया और साल 2009 में बीजेपी किसान मोर्चा Haryana के प्रदेश महामंत्री बने। सक्रिय राजनीति में नायब 2010 में उतरे और नारायणगढ़ से चुनाव लड़ा, लेकिन जीत नहीं सके। इसके बाद साल 2014 में वो नारायणगढ़ सीट से विधायक बने और फिर साल 2016 में Haryana सरकार में राज्य मंत्री रहे। इनके पास खनन मंत्रालय का जिम्मा था। इसके तीन बरस के बाद पार्टी ने 2019 में उनको कुरुक्षेत्र से सांसदी का चुनाव लड़ाया और उन्होंने शानदार जीत दर्ज की। nayab Singh Saini manohar lal khattar के नजदीकी भी हैं। ऐसे में संगठन के भीतर गुटबाजी की आशंका भी बेहद कम है। यहाँ ये बात भी महत्वपूर्ण है कि manohar lal khattar 9 साल से Haryana के CM थे। अब लोकसभा चुनाव में ये CM बदलने वाला दाव कितना फायदा दिलाता है, ये तो समय ही बताएगा। खैर, इसको लेकर आपकी क्या राय है? आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।